नमस्कार, मैं Ravish Kumar. कांग्रेस पार्टी ने आज वित्त मंत्री को पत्र लिखकर पूछा है कि क्या कंपनियों पर छापे डलवाकर उन्हें मजबूर किया जा रहा है कि वे दूसरे दलों को चंदा ना दें, केवल bjp को चंदा दें। वित्त मंत्री कांग्रेस के आरोपों का क्या जवाब देंगी? अभी तक तो उन्होंने इलेक्टोरल बॉन्ड को रद्द किए जाने के फैसले पर भी कुछ नहीं कहा है। वित्त मंत्री को बताना चाहिए कि इलेक्टोरल बॉन्ड जैसा असंवैधानिक कानून उनकी सरकार क्यों लेकर आई थी। कोर्ट के आदेश के अनुसार बैंकों से सारी जानकारियां कब तक चुनाव आयोग तक पहुंच जाएंगी? इस काम के लिए उनका मंत्रालय क्या कुछ कर रहा है? मगर कोई जवाब नहीं। हम आज के वीडियो में कांग्रेस के इन आरोपों की बात करेंगे, लेकिन पहले सवाल प्रधानमंत्री से।
निर्भरता को
सुप्रीम कोर्ट के फैसले को आए हुए सप्ताह भर हो गए, प्रधानमंत्री मोदी ने अभी तक इस पर क्यों नहीं कुछ कहा है?
इसलिए हम देश के लिए बड़े लक्ष्य बना रहे हैं और उनके लिए योजनाबद्ध तरीके से काम कर रहे हैं।
इलेक्टोरल बॉन्ड ने भारत की राजनीति को एक तरफा बना दिया। यह कानून कहीं से पारदर्शी नहीं था, कोर्ट ने इसे रद्द कर दिया, मगर प्रधानमंत्री मोदी ने एक शब्द नहीं कहा है।
भविष्य में हम एक ऐसा भारत देखेंगे जिसे लाखों करोड़ रुपए का खाद्य तेल बाहर से लाने की
इस कानून की डिजाइन ही ऐसी थी कि विपक्ष आर्थिक रूप से कमजोर हो जाए और दूसरी तरफ bjp के पास इतना पैसा आ जाए कि उसके प्रचार तंत्र और चुनावी तंत्र का कोई मुकाबला कर ही ना पाए।
हमारे पास भी इतने करोड़
इस इलेक्टोरल बॉन्ड ने भारत की राजनीति को लंबे समय तक के लिए कमजोर कर दिया है और जब यह चोरी पकड़ में आ गई, इसे रद्द कर दिया गया, तो क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इस पर जवाब नहीं देना चाहिए?
के लिए इसलिए हम देश के लिए बड़े लक्ष्य बना रहे हैं और उनके लिए योजनाबद्ध तरीके से काम कर रहे हैं।
जब भी उनसे सवाल पूछा जाता है, वे किसी भव्य कार्यक्रम में नजर आने लग जाते हैं, जहां उनकी लोकप्रियता प्रचंड नजर आती है।
भविष्य में हम एक ऐसा भारत देखेंगे लाखों करोड़ रुपए का खाद्य तेल बाहर से लाने की जरूरत
मगर सवाल उनकी लोकप्रियता को लेकर नहीं है, सवाल है कि संवैधानिक पद पर रहते हुए यह असंवैधानिक काम उन्होंने क्यों किया? इसकी नैतिक जिम्मेदारी कौन लेगा?
हमारे पाम ऑयल मिशन की।
जब से इलेक्टोरल बॉन्ड आया है तब से कहा जा रहा था कि इसके जरिए corporate को कंट्रोल किया जा रहा है ताकि चंदे का पैसा किसी दूसरे दल को ना जाए। सारे आंकड़े बताते हैं कि इस सिस्टम से सबसे अधिक चंदा bjp को मिला, साढ़े छह हजार करोड़ रुपए मिले हैं। और अब यह बात सामने आ गई है कि उन कंपनियों ने भी bjp को चंदे दिए हैं जिन पर ईडी और IT विभाग के छापे पड़े। कांग्रेस ने इन्हीं बातों को लेकर वित्त मंत्री को पत्र लिखा है। ऐसी 30 कंपनियां हैं जिन पर छापे पड़े और जिन्होंने bjp को 335 करोड़ रुपए का चंदा दिया है।
मोटे तौर से ये बात यह है कि 2018-19 और 2020-23 वित्तीय वर्षों में, इन चार वर्षों में करीब 30 निजी कंपनियों के खिलाफ ईडी की कार्रवाई की शुरुआत हुई, सीबीआई की जांच की शुरुआत हुई, इनकम टैक्स की जांच की शुरुआत हुई। करीब 30 कंपनियां हैं, इसके नाम भी इलेक्शन कमीशन के वेबसाइट में मौजूद हैं।
आप देख सकते हैं, ये प्रकाशित भी हुआ है कुछ कंपनियों के नाम। तीस कंपनियाँ हैं जिनके खिलाफ ईडी, सीबीआई और इनकम टैक्स छोड़े गए हैं और इनसे इन चार सालों में bjp पार्टी को 335 करोड़ रुपया चंदा मिला है। एक करोड़ नहीं, दस करोड़ नहीं, सौ करोड़ नहीं, 335 करोड़ रुपया। और ये डिक्लेयर्ड है, ये घोषित किया गया है bjp की ओर से। और ये सब जानकारी इलेक्शन चुनाव कमीशन के वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा। तीस कंपनियाँ हैं, इन चार साल में 335 करोड़ रुपया चंदा bjp को मिला है। और हम समझते हैं, ये मानना है, बिल्कुल साफ सपूत है कि ये हफ्ता वसूली और कुछ नहीं है। कुछ ऐसी कंपनियाँ हैं जो 2018 के पहले कभी bjp पार्टी को चंदा नहीं दी थी। 2018 के बाद उन्होंने चंदा देना शुरू किया। कुछ ऐसी पार्टियाँ हैं जिन, कुछ ऐसी कंपनियाँ हैं जिनके खिलाफ जो कार्रवाई शुरू की गई है वो कांग्रेस पार्टी को चंदा दिया करते थे पहले, वो कांग्रेस पार्टी को भी चंदा देना बंद कर दिए हैं। कंपनियों के खिलाफ जो कार्रवाई करनी है आप कीजिए। अगर कोई कानून का उल्लंघन हुआ है तो जरूर कार्रवाई होनी चाहिए, पर धमकी देकर, ईडी के द्वारा धमकी देकर, सीबीआई के द्वारा धमकी देकर और इनकम टैक्स के द्वारा धमकी देकर उन्हीं कंपनियों से, उन्हीं निजी कंपनियों से चंदा देना, मैं समझता हूँ ये बिल्कुल साफ दर्शाता है कि मूल मकसद क्या था ईडी, सीबीआई और इनकम टैक्स की जाँच का। मूल मकसद यही था, हफ्ता वसूली। ये ब्लैकमेल की राजनीति का एक मिसाल है।
कंपनियों को डराकर चंदा लेना और डराकर यह भी कहना कि किसी और को नहीं देना है, यह काम खतरनाक है। इलेक्टोरल बॉन्ड ने bjp को आर्थिक महाशक्ति के रूप में स्थापित कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के तहत चार हफ्ते के भीतर जब सारी जानकारियाँ चुनाव आयोग की वेबसाइट पर आएँगी कि किस कंपनी ने किस पार्टी को कितने करोड़ रुपए दिए हैं, कितनी बार दिए हैं, तब सब कुछ साफ हो जाएगा। वकील कपिल सिब्बल कहते हैं कि सरकार को सुप्रीम कोर्ट के आदेश का पालन करना पड़ेगा।
मगर जिस तरह की चुप्पी है उससे कोई दावे के साथ नहीं कह पा रहा कि ऐसा होने ही जा रहा है। news मिनट ने अपने दम पर आप दर्शकों के सहारे और सहयोग से पत्रकारिता करने का काम किया है। इसकी वेबसाइट पर तीनों रिपोर्ट मौजूद है। news मिनट की धन्या राजेंद्रन, रागमलिक कार्तिकेयन की यह रिपोर्ट उन तमाम सवालों को सही साबित करती है जो इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर पूछे जा रहे हैं। news मिनट ने बताया है कि जिन 30 कंपनियों ने 4 साल में bjp को 335 करोड़ रुपए दिए हैं, उनमें से 23 कंपनियां ऐसी हैं जिन्होंने छापा पड़ने के बाद bjp को एक सौ सत्तासी करोड़ रुपए का चंदा दिया। उसके पहले ये कंपनियां bjp को चंदा नहीं देती थीं। यही नहीं, इन 23 कंपनियों में से कम से कम 4 ऐसी हैं जिन्होंने कार्रवाई के 4 महीने के भीतर कुल 9 करोड़ रुपए का चंदा दिया। इनमें से कम से कम 6 कंपनियां ऐसी हैं जिन्होंने पहले भी भाजपा को चंदा दिया था, लेकिन छापेमारी के बाद के महीनों में चंदे की रकम और बढ़ गई। 6 अन्य कंपनियां ऐसी हैं जिन्होंने कुछ साल पहले भाजपा को चंदा दिया था, लेकिन एक साल चंदा रोक दिया और रोकते ही उन्हें केंद्रीय एजेंसियों की कार्रवाई का सामना करना पड़ा।
तो news मिनट और न्यूज़ लॉन्ड्री ने थोड़े महीने पहले ये इन्वेस्टिगेशन हमने शुरू किया था। हमने क्या किया कि ये जो इलेक्टोरल डोनेशंस है, हमने bjp का लिस्ट ईसीआई वेबसाइट से उठा के हमने ये देखा कि for example the News Minute जो हमारे हेड ऑफिस बेंगलुरु में, हमने साउथ इंडिया के कंपनीज के बारे में पढ़ा। हमने देखा कि किन किन कंपनियों ने एक करोड़ एक करोड़ रुपए के ज़्यादा दिया है bjp को। तो वो लिस्ट हमने बनवाया 2018 से लेकर 2023 तक। उस लिस्ट को बनवाने के बाद हमने ये देखने की कोशिश की कि ये सारे कंपनीज के मालिक कौन हैं। उसमें लगभग 40 परसेंट bjp लीडर्स जैसे कि राजीव चंद्रशेखर, पीसी मोहन, ये सब लोकल यहाँ के लीडर्स हैं। उन लोगों ने उनके कंपनियों के द्वारा डोनेशंस दिए हैं, ये सब लीगल है, तो हमने उनको इस लिस्ट से हटा दिया। फिर जो 60 परसेंट कंपनीज हैं उसमें थोड़े से कंपनीज हमको पता नहीं कि उन लोगों ने क्यों दिया, लेकिन कॉर्पोरेट्स देते हैं पॉलिटिकल डोनेशंस, तो उसमें कोई शंका नहीं थी। फिर ऑलमोस्ट 30 टू 40 परसेंट कंपनीज जब हमने देखा, हमको ये मालूम पड़ गया कि एक पैटर्न है। अगर फॉर एग्जांपल 2018 को एक कंपनी पे रेड होता है या इन्वेस्टिगेशन शुरू होता है इन इनकम टैक्स के और ईडी का अगर इन्वेस्टिगेशन या रेड होता है, तो वो तुरंत ही कुछ महीने बाद भाजपा को पैसे देते हैं, नहीं तो एक एक साल के बाद पैसे देते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक कंपनी है यहाँ पे सालारपुरिया नाम की, बेंगलुरु में एक कंपनी है, उन लोगों ने 2021-22 में ऑलमोस्ट 5-6 करोड़ दिए हैं उनकी कंपनी के तरफ से और उनके सब्सिडरीज की तरफ से। तो हमने जब देखा कि क्यों ये पैसे दे रहे हैं, क्योंकि 2014 से जब Bhajpa actually govern first time government में आए, तब से लेकर ये सालारपुरिया ने 2021-22 20 तक नहीं दिया था। तो हम ये जानने की कोशिश कर रहे थे क्यों इस इस बार क्यों दिया। तब हमें पता चला कि 2018 को एक एक और कंपनी हीरा ग्रुप नाम के एक कंपनी है हैदराबाद में, उनके ऊपर ईडी ने एक इन्वेस्टिगेशन शुरू किया था और ईडी उस समय सालारपुरिया को भी इन्वेस्ट कर रहे थे, शायद इसीलिए सालारपुरिया ने डोनेट किया। ऐसे बहुत सारे कंपनी है। फ्यूचर गेमिंग सर्विसेज, वो कोयम्बतूर की बेस्ड है, उनका ओनर का नाम, उस कंपनी का ओनर का नाम है सैंटियागो मार्टिन, वो यहाँ के लॉटरी किंग माने जाते हैं। उनके कंपनी पे रेड हुआ, अगले ही साल उन्होंने हंड्रेड क्रोर्स, हंड्रेड क्रोर्स दिया प्रूडेंट इलेक्टोरल ट्रस्ट को। ये प्रूडेंट इलेक्टोरल ट्रस्ट जो है वो दिल्ली में बेस्ड है, वो उनके पैसे से ऑलमोस्ट 80 टू 90% bjp को ही देते हैं। सो फ्यूचर गेम्स क्या करते हैं, हंड्रेड क्रोर्स ट्रस्ट में डालते हैं और ट्रस्ट bjp को देते हैं। और हमने दो और बात देखी, क्या, क्या ये कंपनियां कांग्रेस को पैसे दे रहे थे। सो इस 30 में हमने सिर्फ 3 कंपनियों को देखा है जो कांग्रेस को भी पैसे दे रहे थे। आ, हमने ये भी देखा कि 2014 से अब तक इन लोगों ने कितने बार दिया, तो वो लोग सिर्फ उस, उसी साल जब उनका रेड हुआ था उसी साल दे रहे थे, बाकी साल नहीं दे रहे थे। bjp बोलते हैं कि वो भ्रष्टाचार के खिलाफ है, उनके उनके पार्टी भ्रष्टाचार के खिलाफ है। तो ये सारे कंपनियां अगर भ्रष्ट है और IT और ईडी इनके खिलाफ एक्शन दे रहे हैं तो वही bjp को भी पैसे दे रहे हैं, तो ये थोड़ा सा अजीब ज़रूर है।
अब आप बताइए, क्या इससे शक नहीं गहराता है कि छापा पड़ने के बाद अगर कंपनियां bjp को चंदा दे रही हैं, चंदे की राशि बढ़ा दे रही हैं, तो छापे का मकसद क्या हो सकता है? क्या छापों से डराकर इन कंपनियों को मजबूर किया गया कि वे केवल bjp को चंदा दें, विपक्ष के किसी दल को ना दें? मध्य प्रदेश स्थित एक डिस्टिलरी ने छापेमारी के बाद bjp को सबसे तेजी से दान दिया। कंपनी के प्रमोटरों को जमानत मिलने के कुछ ही दिनों बाद यह सब काम हो गया। क्या आप चाहते हैं कि भारत के लोकतंत्र के डिब्बे में कोई सवारी ही ना बचे, केवल ट्रेन रह जाए और ट्रेन का ड्राइवर रह जाए, बाकी यात्रियों से खाली या लोकतंत्र का डिब्बा क्या आपको डरावना नहीं लगता? अगर इसकी सीट पर अलग-अलग विपक्षी दल नहीं होंगे तो आगे की लोकतंत्र की यात्रा भूतहा हो जाएगी। मेरी इस बात को लिखकर अपने पर्स में रख लीजिए, वैसे भी उसमें अनाज खरीदने के पैसे तो है नहीं। यह सवाल बेहद गंभीर है। अगर यह सब होता रहा तो भारत के लोकतंत्र में कोई विपक्षी दल बचेगा ही नहीं और बिना विपक्ष के लोकतंत्र रहेगा भी नहीं। भारत का लोकतंत्र इस बोगी के बाहर भी उजाड़ की तरह नजर आएगा।
कभी किसी राजनीतिक दल का खाता बंद नहीं हुआ है, किसी पर इनकम टैक्स का नोटिस इतनी भारी मात्रा में नहीं आया है और इस तरह किसी निजी कंपनियों के खिलाफ कार्रवाई नहीं की गई है ताकि उनसे आप चंदा हासिल करें।
तो हमने इसकी जांच की मांग की है। हमने सवाल भी उठाए हैं वित्त मंत्री से, जो आप पढ़ेंगे। तो हमने तीन सवाल उठाए हैं। एक सवाल तो यह है कि क्या आप, आपने तो अर्थव्यवस्था पर श्वेत पत्र प्रकाशित किया, क्या आप हफ्ता वसूली पर एक श्वेत पत्र प्रकाशित करेंगे? क्या जनता को विश्वास में लेंगे कि आपके पार्टी को चंदा मिला है, कहां कहां से चंदा मिला है? और ये विषय और भी महत्व रखता है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि इलेक्टोरल बॉन्ड परियोजना हमारे संविधान के खिलाफ है। दूसरा जो सवाल हमने उठाया है कि आप अगर, जैसे कि आप दावा करते हैं कि आपका फाइनेंसिंग, दल का फाइन, पार्टी का फाइनेंसिंग बिल्कुल पारदर्शिता से होता है, आपको कोई छुपाने की जरूरत नहीं है। अगर ये बात सही है कि जो सम, जो जानकारी आई है चुनाव आयोग के वेबसाइट में, जो जानकारी ली गई है इन news पोर्टल के द्वारा, क्या उसका आप खंडन करेंगे? क्या आप उसका खंडन करेंगे कि इस कंपनी ने जिसके खिलाफ सीबीआई, ईडी और इनकम टैक्स की जांच हो रही है, उसी कंपनी से आपको ये चंदा नहीं मिला है? क्या आप ये इससे इनकार कर सकते हैं कि पिछले चार सालों में 335 करोड़ रुपया bjp के खाते में आया है? ये इलेक्टोरल बॉन्ड के द्वारा नहीं, ये ईडी बॉंड है, सीबीआई बॉंड है, इनकम टैक्स बॉंड है, इलेक्टोरल बॉन्ड नहीं। ये कंपनियों के नाम भी सब लोग जानते हैं इस वेबसाइट के माध्यम से। और तीसरा सवाल जो हमने कहा है कि अगर आपकी नीयत साफ है, अगर आपने कुछ गलती नहीं की है, कि क्या आप एक सुप्रीम कोर्ट द्वारा मॉनिटर्ड जांच को स्वीकार करेंगे? क्योंकि
न्यूज लॉन्ड्री और news मिनट ने मिलकर चुनाव आयोग के रिकॉर्ड, केस फाइलों और वित्तीय विवरणों की जांच की है। इस पड़ताल से सुप्रीम कोर्ट की बात भी सही निकली, जो अदालत ने 15 फरवरी के अपने आदेश में कहा है। कोर्ट ने कहा है कि चुनावी बॉन्ड योजना से परस्पर लेन देन वाली व्यवस्था को बढ़ावा मिलता है। हर रिकॉर्ड उठाकर देखिए, bjp को ही ज्यादा चंदा मिल रहा है। चुनावी ट्रस्ट से जो चंदा मिलता है उसमें भी 70% से अधिक की राशि bjp को मिल रही है। bjp को पिछले 10 वर्षों में विभिन्न ट्रस्टों के माध्यम से एक हजार आठ सौ तिरानवे करोड़ रुपए से अधिक का चंदा मिला है। क्या यह भयानक नहीं है कि जिन 32 कंपनियों ने चंदा दिया उनमें से केवल 3 कंपनियों ने कांग्रेस को चंदा दिया है? ये आंकड़े वित्तीय वर्ष 2018-19 से 2022-23 के बीच के हैं। यही नहीं, 2013 और 2023 के बीच दस वर्षों में कांग्रेस को इलेक्टोरल ट्रस्टों के जरिए जो रकम मिली है उसकी राशि भाजपा को एक साल के भीतर मिली राशि से भी कम है। एक बार फिर से समझिए, जो कांग्रेस को 10 साल में मिला उतना bjp को एक साल में मिला, ये अंतर आया है। तो जाहिर है कांग्रेस आर्थिक महाशक्ति बन चुकी bjp से मुकाबला नहीं कर पाएगी। कांग्रेस का कहना है कि यह सब हुआ है इलेक्टोरल बॉन्ड और छापों के जरिए कंपनियों पर दबाव डालकर। यही नहीं, ऐन वक्त में कांग्रेस पार्टी के खाते जब्त कर लिए गए। कांग्रेस ने आरोप लगाया है कि बैंकों को मजबूर किया गया कि पार्टी के खाते से पैसे सीधे सरकार के पास पहुंच जाएं।
आज मुझे बड़े दुख के साथ आप सब लोगों को और आप लोगों के माध्यम से देश की जनता को ये सूचित करना पड़ रहा है कि भाजपा की सरकार ने सभी अपनी ऑपोजिशन पार्टीज के खिलाफ और मुख्य ऑपोजिशन पार्टी के खिलाफ आर्थिक आतंकवाद शुरुआत कर दी। हमारे पैंसठ दशमलव आठ आठ करोड़, 65.88 करोड़ के ऊपर परसों भाजपा की सरकार, इनकम टैक्स अथॉरिटीज ने डाका डाल करके हमारे पार्टी के कार्यकर्ताओं के पैसे जो उन्होंने अपनी स्वेच्छा से हमारे को मेंबरशिप के माध्यम से, एनएसयूआई के स्टूडेंट्स ने अपनी जेब खर्ची काट करके मेंबरशिप के माध्यम से क्राउड फंडिंग जिसका 95% 100 रुपए से कम हम लोगों के पास में आया था, वो पैसा हम लोगों के bank अकाउंट में जो जमा था उस पे डाका डाल करके, चोरी करके वो पैसा मोदी सरकार अपने पास में लेकर के चली गई। मैं बताना चाहूंगा ये 5 अकाउंट्स हैं जिससे कि पैसे लिए गए हैं। मैंने आपको बताया था पिछली बार कि हमने इनकम टैक्स अपीलेट ट्रिब्यूनल में अर्जी लगाई है। इनकम टैक्स अपीलेट ट्रिब्यूनल में हम लोग 14 तारीख को उसी दिन चले गए थे जब हमारे बैंक्स में फ्रीज करने का नोटिस आया था, और अपीलेट ट्रिब्यूनल ने हमारे 21 तारीख को हियरिंग लगाई थी, कल दोपहर को 2:30 बजे की। उससे ठीक एक दिन पहले इनकम टैक्स के ऑफिसर्स bank में जा जा करके, एक एक bank के ब्रांच में जा करके वहां पर धमकी दे दे करके मैनेजर्स को कि ये पैसा हम आपसे पर्सनली वसूल करेंगे अगर आपने हमारे को नहीं दिया, ऐसा कह कह करके उन्होंने 5 बैंक्स के ब्रांचेस से 65.88 करोड़, पैंसठ करोड़ अट्ठासी लाख इक्यासी हजार चार सौ चौहत्तर रुपए उन्होंने इन बैंकों से वसूल कर लिए डिमांड ड्राफ्ट के माध्यम से।
कंपनियों पर छापे डालकर उनसे चंदे की रकम ली जा रही थी। चंदे की रकम दूसरे दलों को ना जाए इसकी व्यवस्था की जा रही थी। इससे विपक्ष को आर्थिक रूप से लाचार कर दिया गया। दूसरी तरफ विपक्षी नेताओं के यहां छापे डालकर उन्हें भयभीत कर दिया गया। वे कांग्रेस और दूसरे दल छोड़कर bjp में भागने लगे। पैसा और नेता दोनों का पलायन bjp की तरफ शुरू हो गया। कांग्रेस के इन आरोपों पर वित्त मंत्री के जवाब का आप इंतजार करते रहिए। आम आदमी पार्टी का यह आरोप हवा हवाई कैसे लग सकता है कि विपक्ष का गठबंधन तोड़ने के लिए गिरफ्तारी का भय दिखाया जा रहा है। आम आदमी पार्टी ने आज आरोप लगाया कि कांग्रेस के साथ गठबंधन को रोकने के लिए पहले ईडी का डर दिखाया गया, अब सीबीआई का डर दिखाया जा रहा है।
हम सब देख रहे हैं कि पिछले दो ढाई महीने से एक एक करके एक एक करके अब सात बार अरविंद केजरीवाल जी को ईडी का नोटिस आ चुका है। लेकिन अब भारतीय जनता पार्टी शासित केंद्र सरकार को समझ में आ गया है कि वो ईडी के माध्यम से अरविंद केजरीवाल जी को गिरफ्तार नहीं कर पा रहे हैं। तो अब भारतीय जनता पार्टी शासित केंद्र सरकार सीबीआई को सामने लेके आ रही है और अब सीबीआई के माध्यम से अरविंद केजरीवाल जी को अरेस्ट करने की कोशिश करने वाली है। हमारे पास विश्वसनीय सूत्रों से ये खबर है कि सेक्शन 41 ए सीआरपीसी में सीबीआई का नोटिस या तो आज या तो मंडे को अरविंद केजरीवाल जी को आएगा और उस नोटिस के बाद अरविंद केजरीवाल जी को गिरफ्तार कर लिया जाएगा सीबीआई के द्वारा। और एक बार सीबीआई ने गिरफ्तार कर लिया तो जैसे मनीष सिसोदिया जी को, विजय नायर जी को सीबीआई की गिरफ्तारी के बाद कुछ ही दिनों में ईडी द्वारा भी गिरफ्तार कर लिया जाता है। हमें बार-बार एक ही संदेश आ रहा है कि कांग्रेस के साथ अलायंस मत करो, सीट शेयरिंग मत करो, इंडिया अलायंस से दूर हट जाओ, वरना अरविंद केजरीवाल जी को सीबीआई द्वारा आने वाले कुछ ही दिनों में गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
सितंबर 2022 में इंडियन एक्सप्रेस के दीप्तिमन तिवारी ने अपने रिपोर्ट में दिखाया था कि 2014 के बाद से राजनेताओं पर ईडी के केस में चार गुना की वृद्धि हुई और जिन नेताओं के खिलाफ कार्रवाई हुई उनमें से पंचानवे फीसदी विपक्ष के नेता हैं। 2024 का चुनाव आपके सामने है। विपक्ष आर्थिक रूप से कमजोर किया जा चुका है। विपक्षी दलों को राजनीतिक रूप से तोड़ दिया गया है।
गोदी मीडिया विपक्ष को बराबर की जगह नहीं देता है। विपक्ष मैदान में खड़ा नजर नहीं आए, इसका सारा इंतजाम चुनाव शुरू होने से पहले कर दिया गया है। चारों तरफ आपको भाजपा के ही पोस्टर और प्रचार नजर आएंगे। चुनाव शुरू होने से पहले हाथ पांव बांधकर विपक्ष को तालाब में फेंक दिया गया है ताकि वह डूब ही जाए। नमस्कार, मैं Ravish Kumar.